हिंदुस्तान के पचास ज्यादा शहरों में शाहिन बाग का मंसर हो चुका है हमारी औरते मा बैने सड़के पर आच चुका है ऐसे में उल्माय दिन का क्या पैगाम है यह मश्याद पचास ही नहीं बलके आज की रिपोर्ट आई है कि दो सो पूरे हिंदुस्तान में दो सो और वहां पे हमारी मार बैने और सारे मधब और मिल्लक के लोग बैख करके जो कानून लाया गया है उसके खिलाब इतजाद कर रही हैं सर्दी में कड़ाके के ठंड़क में और अपने बच्चों को ले कर दो इसमें उल्माय कराम का रोल बिल्कुल साप और किलियर है जिन उ अपने कौम को बेदार किया और कौम को इन तमाम चीजों के बारे में आगा किया उल्माय कराम ने ये भी कौम से कहा था कि हम आगे रहेंगे इसकी मखालपत में आप हमारे पीछे पीछे आओ और उल्माय कराम हमेशा इन सब मामलात को लेकर वतन की जा बात आती है देश की कि लोग हैं हम उनकी बात नहीं करते हैं जो अलमाई हक हैं अलमाई हक हमेशा अपने सर को हथेली पर लेकर कफन बर्दोश होकर इंदुस्तान के खिलाब जो भी आच आती है उस आच को रोकने के लिए हमेशा मेदान में रहें तो आपको सुप्रीम पोर्ट का जो आपका जो कमित्र सम्यधान जो हिंदुस्तान का है उसके आर्टिकल होटें से जारेट ठकराता है जो हम इसको कभी घवार नहीं कर सकते लेकिन को हमारे बड़े-बड़े दोक्तरों ने लोगों ने मिलकर के जो सम्यधान बनाया है और जो तमाम मजभब के लोगों के लिए परमेटी क प태शार किया जाए उसमे जर्चार बराबर भी किसी किसम कि घूस पैटी किया जाये ये कभी भी हम लोग बरदाश नहीं का सकते हैं हम लोग पहली बात यह हैं कि इन्होंने कहा है कि तीन देशों से ceremon उस्तुर यह हिंदु को तो पिर वहां से तुम हिंडू कैसे लाओगे उसके इलावा और भी बाते हैं इसमें इन्होंने यहुदियों को छोड़ दिया है और उन लोगों को भी छोड़ दिया है जो तीपत में बुद्धिश्ट लोग हैं उनके बारे में कोई बात नहीं कहा है मियामार बगएरा में म सिल्मानों को अभी तो तिन साल पहले इतना सक्त तरीके से परिशान किया गया इन लोगों ने उसके बारे में कोई हमायत नहीं किये स्रेलंका में हिंडूों को परिशान किया जाता रहा हमेशा इन लोगों ने उसके हमायत नहीं किये तो आकिर यह कहना क्या चाहते हैं इनक कि हमारी राजनीती परमपरागत चलती रहे और हम कूर्सी में हमेशा काइब रहे हैं वजीर दाखला जो गिरा मंतिर हमारे हमेशा जी हैं उनका कहना वो समझें लेकिन हम इतना जानते हैं कि पूरे हिंगुस्तान में जो इतनी शिद्धत से मुझदाहिरे और इतजाज हो रह कि भड़कता है चरागे सूब जब खामूश होता है तो जब जिस तरह से सूब का चराग जो बुझने वाला होता है तो अपना पावर दिखा करके बुझता है वह इसे ही इन लोगों को मलूम है कि हम लों काला कानून हिंदूस्तान में नहीं चलने है इसलिए वो अपना सारा कस्वल आज अपने पुरी तक्रीर में उन्हों निकाल के रख लिए था बंगाल के शाहीं बार में आप भी इस्वटाय हुए है इसे शाहीं बार करांगे हैं हाँ पंदरा देने से यहां पर वरते खुवातीन मुस्तुराथ दने पर हैं इनके सवातीन हों चाहे शाहिनबाग में चाहे मनसूरी पार्क में इलहाबाद में बैठी हो चाहे लखनों में बैठी हो चाहे इसलामपूर किशंगज में बैठी हो चाहे सबजी बाग पटना में बैठी हो मैं इन तमाम मारबहनों की हिम्मत को हौसलों को सलाम करता हूँ और मैं को हिंदुस्तान के अदालत पर कल भी भरोसा था और आज भी भरोसा है बीच में बावरी मसिद का जब मामला आया थोड़ा सा तो हम लोग हलाके मान को ज़रूर लिए लेकिन हम लोग के दिल में कुछ शक्ष शुवा दूर पैदा हुआ कि वो किसी की गाइड लाइन पर बात तकरा रहा है इसलिए सुप्रीम कोट में इनका कानून मुकंबर रद हो जाएगा यह हम लोग को पूरा भरोसा है मुखालफत इसलिए कर रहे हैं इसमें मुस्लमानों को चाटा जा रहा है मुस्लमानों को अलग किया जा रहा है और जो CAA जो पहले कैप था अब CAA एक्ट हो गिया है उसमें हिंदू भाई, हमारे पार्सी भाई, जैनी भाई और जो तमाम ब्रयादराने वतन हैं, सब को जो है, उसमें शामिल किया जा रहा है, सिर्म मुस्लमानों को छाड़ा जा रहा है इसलिए हम लोग NRC पे आप देखिए, जो आसाम में हुआ, इसमें 19 लाक जो किया गिया, उसमें 16 सो करोर पे खर्चा हुआ, ठीक है, अगर पुरी हंदुस्तान में किया जाएगा, जो हिसाब लगाया गिया, 54 हजार करोर खर्चा होगा, यह पैसा कहां से आएगा, यह पैसा पब्लिक से लिया जाएगा, आज पब्लिक पैसा हाई नहीं, रोटी खाने को पैसा नहीं है, घर में जो है, आज सबों के थाली से प्याज और डाल, यह सारी चीज़ छीन लिया गिया है, आज यह इनर्सी लेका रहे हैं, जिसमें हजारों हजार करोर खर्चा होगा, अब परिकिरिया जो है, उसको करने में दो लाक करोर पर खर्चा है, यह पैसा आए का कहा है, हमारे नौजवान बिरोजगार है, मांगाई बिल्कुल जो है, आसमान को छू रही है, जीटीपी चरमराई हुई है, इन सबों पे पर्दा डालने के लिए, यह मिशा जी, गिरह मंतर जी जी या पर्दा मंतरी जो है, यह जूट बोल रहे हैं, लोगों को भरम खेरा रहे हैं, गुमराह कर रहे हैं, मैं तो यह कहूंगा, कि नर्सी या इन पी आर या सी एक मुखालफत हम लोग इसलिए कर रहे हैं, कि हिंदुस्तान को तबाही के दहाने पिला कि इन लोगों जाहिल हैं, पड़े लिखे हैं नहीं, पड़े लिखे हैं लोगों को साइड कर दिया है, जाहिल लोग हुकूमत करने बैड़ गये हैं, अपने वक 동안 तो यह तड़ी पार रहा चुका है, वो अपने वक का कि रह मंत्री वजिए आला बत चुका है, आज तमाम हिंदू भाई, मुसल्मान भाई, सिख भाई, इसाई भाई ये तहिया कर चुके हैं अब इनको गद्धी से उतार के ही जनम लेंगे उतार के ही दम लेंगे मुतरम दोस्तों मैं कहना यही चाहता हूँ कि आद तमाम हमारे जितने भाई हैं हंदुस्तान में बसने वाले हिंदुस्तानी, हिंडियन्स, भारती सबों को चाहिए कि सड़क पे आएं सड़क पे आगर कल फैसला अगर आगया सही फैसला आया हमारे सुप्रीम कोट ने सही फैसला कर दिया इस काले खानून को रद कर दिया लिजट कर दिया तो बहुत अच्छी बात है वन्ना हम लोग इस लड़ाई को बहुत बंबी लेके जाएंगे सर्फरोशी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजूई कातिल में है मुद्दई लाक बुरा चाहे तो क्या होता है वही होता है जो मनजूर खुदा होता है